मेरे प्यारे बच्चों, मेरे चैनल AaSHISH VIDYALAY पर आप लोगों का स्वागत है। ये चैनल डेडिकेटेड है क्लास नाइन्थ और टेंथ के बच्चों के लिए, जहां पर मैं आप लोगों को सोशल साइंस पढ़ाता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग हिस्ट्री का जो चैप्टर नंबर टू है, जिसका नाम है नेशनलिज्म इन इंडिया, इस चैप्टर का हम लोग TEXT BOOK QUESTION ANSWERS करेंगे। ये आप देख रहे हैं कि जो चैप्टर नंबर टू का जो लास्ट पेज है, जहां पर TEXT BOOK QUESTION ANSWERS दिए हुए हैं, ये दो भाग में है। पहला वाला जो भाग है वो लिखा हुआ है राइट इन ब्रीफ, और जो दूसरा वाला है वो डिस्कस। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ये जो फोर क्वेश्चंस हैं, ठीक है, इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है, इसमें पहला जो है वो एक्सप्लेन करने के लिए कह रहा है, और ये भी चार भाग में बटा हुआ है, ठीक है। तो ये जो सबसे पहला क्वेश्चन है, ए है, ये बोल रहा है कि why growth of nationalism in the colonies is linked to an anti movement. Question को आप ध्यान से देखिएगा तो इसमें दो बात है। वो पहला बात है growth of nationalism in the colonies, और जो दूसरी बात है वो है एन एंटी कॉलोनियल मूवमेंट। तो ये जो दो बात है, ये दो बात कैसे आपस में लिंक है, ठीक, इन दोनों बातों के बीच में क्या लिंक है। मतलब जो एंटी कॉलोनियल मूवमेंट था, एंटी कॉलोनियल मूवमेंट का मतलब कॉलोनियल मतलब जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट के विरोध में जो मूवमेंट था उसके चलते भारत में नेशनलिज्म का ग्रोथ हुआ, ठीक। और इन दोनों बात के बीच में क्या लिंक है, कैसे हुआ, ये अब इसके आंसर को देखते हैं। The growth of modern nationalism is intimately connected to the anti colonial movement as follows. Point number one, people began discovering their unity in the process of their struggle with colonialism. सारे देश के जो लोग थे वो अंग्रेज़ों के कब्जे में थे और वो अंग्रेज़ों से आज़ादी पाने के लिए स्ट्रगल कर रहे थे, और ये साथ-साथ स्ट्रगल करते हुए लोगों ने आपस में ढूंढा कि हमारे बीच में कुछ ना कुछ यूनिटी है, या साथ-साथ स्ट्रगल करते करते उनमें एक यूनिटी डिस्कवर हुई। Number two, the sense of being operated under colonialism provided a shared bond that tied many different groups together. अब भारत में अलग-अलग ग्रुप थे, अलग-अलग कल्चर के लोग थे, जैसे तमिलनाडु में तमिल बोलने वाले लोग हैं, पंजाब में पंजाबी लोग हैं, बिहार में बिहारी लोग हैं। तो ये जो अलग-अलग ग्रुप था, ये जब साथ में जब स्ट्रगल किया तो इनके बीच में एक शेयरिंग बॉन्ड बना, तो उनमें अपनेपन का एक भाव आया, एक भाव आया कि हम सारे लोग प्रताड़ित हो रहे हैं एक ही सिस्टम के द्वारा, एक ही, अ, ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा, और इस तरीके से उनके बीच में एक बॉन्ड बना। और यही बॉन्ड, यहाँ टाइड का मतलब होता है बंध जाना, इसी बॉन्ड ने क्या किया कि सारे डिफरेंट ग्रुप्स को आपस में बांध दिया और लोग एक हो गए और लोगों में नेशनलिज्म आया। अगला पॉइंट ये बोल रहा है कि the Congress under Mahatma Gandhi try to purge, purge नहीं होगा यहाँ पे, फोर्ज होगा, F O R G E, This group together within one movement. इन सारे लोगों के अंदर में ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ गुस्सा था और कांग्रेस पार्टी महात्मा गांधी के लीडरशिप में ये अलग-अलग लोगों में जो गुस्सा था इसको जोड़ने का काम कर रही थी। अगला point, different social groups participated in the movement and nationalism captured the imagination of people. ये जो अलग-अलग सोशल ग्रुप्स थे, जैसे कि प्लांटेशन में वर्क करने वाले लोग और दलित लोग, जो महिलाएं थी वो, फार्मर्स लोग, ट्राइबल पीपल्स लोग, बिजनेस क्लास के लोग, ये सारे लोग जो थे इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट किए और पार्टिसिपेट करके जब इन लोगों ने एक साथ साथ स्ट्रगल किया तो इन लोगों के बीच में एक नेशनलिज्म की फीलिंग आई और इस तरीके से नेशनलिज्म ग्रो हुआ भारत में। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं हम लोग, how the first world war helped in the growth of the national movement in India. तो इस क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि फर्स्ट वर्ल्ड वार के होने से जो हमारा नेशनल मूवमेंट था उसमें ग्रोथ आ गया, कैसे हुआ? ठीक, आइए इसका पॉइंट नंबर वन देखते हैं। The first world war created harsh economic and political situation as follows, which created resentment in the people of India, which further helped in the growth of the national movement. First world war में क्या हुआ कि भारत में एक हार्श इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिचुएशन बन गया, मतलब बहुत बुरी स्थिति थी, ना ही सामाजिक स्थिति अच्छी थी, ना ही आर्थिक स्थिति अच्छी थी और ना ही राजनीतिक स्थिति अच्छी थी। ठीक, और क्या हो गया था हमारे समाज में, क्या परेशानियां आ गई थी फर्स्ट वर्ल्ड वार के चलते, हम लोग उसको डिस्कस करते हैं। तो जो पहला पॉइंट है वो है customs duties were raised and income tax introduced. Custom duties को बढ़ा दिया गया था और इनकम टैक्स को पहली बार भारत में इंट्रोड्यूस किया गया था, जिसके चलते यहाँ के लोग नाराज़ थे। Through the war years prices increase doubling between 1913 and 1918, leading to extreme hardship for the common people. मतलब जब फर्स्ट वर्ल्ड वार स्टार्ट हुआ और फर्स्ट वर्ल्ड वार जब ख़त्म हुआ, इसके बीच मतलब इसके पहले और बाद में जो कीमतें थीं चीज़ों की वो लगभग डबल हो गई, जिसके चलते लोगों का जीना मुश्किल हो गया था। थर्ड पॉइंट बोल रहा है द फर्स्ट रिक्रूटमेंट, फर्स्ट नहीं होगा यहाँ पे, फोर्स्ड रिक्रूटमेंट होगा, F O R C E D, recruitment in rural areas caused wide spread anger. और गांव-गांव में जो लड़के थे उन्हें ज़बरदस्ती आर्मी में भर्ती किया जाने लगा, जिसके चलते भी लोग गुस्साए हुए थे। ठीक, और ये भी आग में घी का काम कर रहा था, इससे नेशनली, नेशनलिज्म की भावना और बढ़ रही थी, नेशनलिस्ट मूवमेंट और बढ़ रहा था। अगला पॉइंट लिखा हुआ है then in 1918, 19 and 1920, 21 crops failed in many parts of India resulting in the acute shortages of food. और यही कम था कि और ये हो गया कि जो क्रॉप था, जो फसलें थीं वो बर्बाद हो गई, जिसके चलते जो अनाज का जो प्रोडक्शन है वो घट गया और कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ गई। This was accompanied by an influenza epidemic according to the census of 1921। यहाँ पर कॉमा होगा। 12 to 13 million people perished as a result of famines and the epidemic. क्या हुआ, इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक फैल गया और इस एपिडेमिक में 12 से 13 मिलियन पीपल जो थे वो मर गए। तो यहाँ पर कहने का ये मतलब हुआ कि फर्स्ट वर्ल्ड वार के चलते यहाँ का सिचुएशन और बुरा हो गया और इस बुरा सिचुएशन के चलते लोगों में और गुस्सा आया और और गुस्सा आने के चलते यहाँ पे जो नेशनलिस्ट मूवमेंट था वो और तेज़ हो गया। ठीक, आगे एक और पॉइंट लिखा हुआ है, ये जो दूसरा पॉइंट हमने लिखा है वो है कि during the first world war Indian merchants and industrialist had made huge profits and became powerful. Keen on expanding their business they now reacted against colonial policies that restricted business activities. ये बोल रहा है कि जब फर्स्ट वर्ल्ड वार चल रहा था तो जो भारत के बिजनेसमैन थे, जो बिजनेस क्लास थे, जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे, उन्होंने भारी मुनाफा कमाया था, बहुत पैसा प्रॉफिट कमाया था, जिसके चलते वो काफ़ी पावरफुल हो चुके थे। ठीक है, और जब फर्स्ट वर्ल्ड वार ख़त्म हो गया तो अंग्रेज़ों ने इनके ऊपर लगाम कसना शुरू कर दिया था। ठीक है, तो जब सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट चला या गांधी जी और भी कोई मूवमेंट चला रहे थे तो इन लोगों ने काफ़ी हेल्प किया था, क्योंकि इनके पास पैसा आ गया था। इन लोगों ने कैसे हेल्प किया था, क्या सपोर्ट किया था, देखते हैं। पहला लिखा हुआ है they attacked colonial control over the Indian economy and supported the civil disobedient movement when it was first launched. तो जब पहली बार गांधी जी ने सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट लॉन्च किया था तो इन लोगों ने काफ़ी हेल्प किया था। ठीक, और जैसे जैसे गांधी जी बोलते गए वैसे वैसे ये लोग उनकी बात, लीडरशिप मानते चले गए थे। दूसरे पॉइंट में लिखा हुआ है they gave financial assistance and refuse to buy और सेल इंपोर्टेड गुड्स। और इन लोगों ने फिनेंशियल असिस्टेंस, मतलब इन्होंने कांग्रेस पार्टी को काफ़ी पैसा दिया था कि आप सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट कीजिए, इसमें जो खर्चा आएगा हम उठाने को तैयार हैं। तो मूवमेंट में जो पैसा चाहिए था ये बिजनेस क्लास लोग के लोगों ने दिया था और ये फर्स्ट वर्ल्ड वार के चलते ही हुआ था, क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड वार से ये लोग काफ़ी पैसा कमा चुके थे। ठीक, आगे लिखा हुआ है कि they form the Indian Industrial and Commercial Congress in 1920 and the Federation of the Indian Chambers of Commerce and Industries in 1927। तो 1920 में और 1927 में इन्होंने, इन लोगों ने, ये जो बिजनेस क्लास के लोग हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, इन्होंने दो बड़ी-बड़ी संस्थाएं बनाई थी जिसके चलते या जिससे अंग्रेज़ों पर दबाव बनाया जा सके। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं वो है C, why Indians were outraged by the Rowlatt Act. Rowlatt Act से जो इंडियंस थे वो क्यों नाराज़ थे? The Rowlatt Act had been hurriedly passed through the Imperial Legislative Council despite the united opposition of the Indian members. मतलब जो रॉलेट एक्ट बनाया गया था इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के द्वारा, तो इसमें जो इंडियन मेंबर्स थे उन लोगों ने इसका विरोध किया था और ये एक्ट काफ़ी हरीडली यानी बड़ी जल्दीबाजी में बनाया गया था। ठीक, इसके चलते लोग नाराज़ थे। नंबर टू है वो ये कहता है कि it gave the government enormous powers to replace, यहाँ पे रिप्लेस नहीं होगा, यहाँ पे रिप्रेस होगा, R E P R E double S, political activities. मतलब इसे, इस कानून के तहत सरकार को बहुत ज़्यादा पावर मिल जाता था कि वो जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ हैं, जो इंडियन पॉलिटिकल लीडर्स हैं, उनको सप्रेस करने के लिए, उनको, अ, शोषित करने के लिए काफ़ी पावर मिल जाता था। पॉइंट नंबर थ्री है यहाँ पर, ये तीसरा पॉइंट है, allowed detention of political prisoners without trial for two years.
यहाँ पे ट्रायल लिखा हुआ है। ट्रायल का मतलब होता है मुकदमा। तो बिना मुकदमा किए हुए किसी भी पॉलिटिकल प्रिजनर्स को दो साल तक के लिए उसे जेल में बंद किया जा सकता था। आइए हम लोग क्वेश्चन डी देखते हैं। Why Gandhi ji decided to withdraw the non cooperation movement. Gandhi ji ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को क्यों बंद कर दिया था, क्यों वापस ले लिया था? तो इसके तीन पॉइंट में आंसर हैं। पहला पॉइंट है at Chauri Chaura in Gorakhpur a peaceful demonstration in a bazaar turn into violence clash with the police. Hearing of the incident Mahatma Gandhi called a halt to the non cooperation movement. तो गोरखपुर में एक जगह है, इसका नाम है चौरी चौरा। चौरी चौरा में क्या हुआ कि कुछ लोगों ने पुलिस स्टेशन में आग लगा दिया, जिससे कि 22 पुलिस वाले जल करके मर गए थे। इसके चलते ये वॉयलेंस हो गया था और गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को बंद कर लिया था। दूसरा कारण ये लिखा हुआ है कि he felt the movement was turning violent in many places and satyagrahis needed to be properly trained before they would be ready for mass struggles. तो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के तहत जगह जगह पे वॉयलेंस कहीं कहीं देखने को मिल रहा था। तो गांधी जी का तो थ्योरी ये नहीं था। गांधी जी की तो जो थ्योरी थी, उनके सिद्धांत थे कि वॉयलेंस नहीं करना है। तो इनको लगा कि जो सत्याग्रही हैं वो अभी ट्रेंड नहीं है अच्छी तरीके से, इसलिए इनको पहले बढ़िया से ट्रेंड कर दिया जाए और उसके बाद फिर एक बहुत बड़ा मास स्ट्रगल्स हम लोग स्टार्ट करेंगे। Point three, within the Congress some leaders were by now tired of mass struggles and wanted to participate in elections to the provincial council that had been set up by the government of India act of 1919. 1919 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट बनाया गया था और इसके तहत अब इलेक्शन होने वाले थे। तो बहुत सारे कांग्रेस पार्टी के जो लीडर्स थे इस आंदोलन से, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट से ऊब चुके थे, ये थक चुके थे और इस इलेक्शन में भाग लेना चाहते थे। तो इसलिए भी गांधी जी ने इस नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को बंद कर दिया था। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, what is meant by the idea of satyagraha. Satyagraha का क्या मतलब होता है? The idea of satyagraha emphasis the power of truth and the need to search for truth. तो सत्याग्रह का जो आइडिया है वो इस बात पे बल देता है, मतलब सच्चाई की शक्ति पर बल देता है, ठीक, और सच्चाई की खोज पर बल देता है। Point number two, it suggested that if the cause was true, if the struggle was against injustice, then physical force was not necessary to fight the operation. Operation नहीं होगा यहाँ पे, ऑपरेसर होगा, यानी अत्याचारी होगा। हमारा अगर रीज़न जो है वो ट्रू है, मतलब हम अगर सही हैं, ठीक, और हम सच में इनजस्टिस यानी अन्याय के खिलाफ स्ट्रगल कर रहे हैं, तो फिर मुझे, हम लोगों को कोई फिजिकल फोर्स की ज़रूरत नहीं है सामने वाला अत्याचारी को हराने के लिए, ठीक। फिजिकल फोर्स कहने का मतलब हमको कोई लाठी, कोई बंदूक चलाने की ज़रूरत नहीं है, हमें ऊंची आवाज़ में बात करने की, चिल्लाने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हम उसको हरा सकते हैं। वो कैसे हरा सकते हैं वो अगले पॉइंट में बता रहे हैं गांधी जी।
तो point number three, without seeking vengeance और being aggressive a satyagrahi could win the battle through non violence. तो वो कैसे? तो वो नॉन वायलेंस के द्वारा। तो हमको एग्रेसिव भी नहीं होना है, ठीक है, और हमको किसी से भीख भी नहीं मांगनी है, हम नॉन वायलेंस के द्वारा हम ये काम कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? अगला point four, this could be done by appealing to the conscience of the oppressor. People including the operator had to be persuaded to see the truth instead of being forced to accept truth through the use of violence. ये ऐसे कर सकते हैं कि जो सामने वाला जो ऑपरेसर है, ऑपरेसर मतलब जो अत्याचारी है, जो हमारे ऊपर अत्याचार कर रहा है, उसकी कंसाइंस यानी उसकी आत्मा को, उसकी अंतर आत्मा को अपील करके उसको हम लोग झकझोर के रख देंगे आत्मा को, और उसको सच देखने के लिए हम विवश कर देंगे कि देखो ये सच्चाई है, और उसको इस तरीके से हम मनाएंगे, और वो इस तरीके से क्या होगा कि सच देख देख करके उसका जो मन है वो परिवर्तित हो जाएगा, ठीक है, और जिसमें वो मान लेगा कि हाँ हमारी गलती है, हम वॉयलेंस कर रहे हैं। और फाइव पॉइंट में by this struggle truth was bound to ultimately triumph, और इस तरीके से जो सच है उसकी जीत हो जाएगी। Question number three, write a newspaper report on the Jallianwala Bagh massacre. Jallianwala Bagh massacre के ऊपर में आपको एक नोट लिखना है। One, on thirteen April infamous Jallianwala Bagh incident took place. On that day a large crowd gathered in the enclosed ground of Jallianwala Bagh. तो तेरह अप्रैल नाइनटीन नाइनटीन की बात है। जलियांवाला बाग जो था, यहाँ पे बॉल लिखा हुआ है, इसका जगह पर बाग होगा। यहाँ पर बहुत सारे लोग जमा हुए थे, एक बहुत सारा क्राउड था, ये एक बगीचा था, ठीक है, और ये जो बगीचा था चारों तरफ से इनक्लोज था, ऊंची ऊंची दीवारें थीं। Point number two, some come to protest against the government's new repressive measures, others had come to attend the annual Baisakhi fair. तो इसमें कुछ लोग सरकार की नीतियों का विरोध करने के लिए भी जमा हुए थे और बहुत सारे लोग जो थे इसमें बैसाखी त्यौहार को मनाने के लिए जमा हुए थे। Three, being from outside the city many villages were unaware of the martial law that had been imposed. लेकिन उस समय में शहर में, अमृतसर में मार्शल लॉ लगा हुआ था। ये अमृतसर के पास में ये जगह है, ठीक। लेकिन बहुत सारे गांव वाले जो थे शहर से बाहर थे और मतलब जो गांव था शहर से दूर था, बाहर था, उन्हें पता नहीं था कि मार्शल लॉ क्या होता है और उसमें कैसे होता है, तो इसलिए वो लोग वहाँ पे जमा हो गए थे। वैसे मार्शल लॉ में लोगों को एक जगह पे जमा नहीं होना होता है, ठीक है, नहीं तो उन्हें गोली मार दी जाएगी। Point number four, there entered the area, blocked the exit points and opened fire on the crowd, killing hundreds. और डायर को ये बात मालूम चलता है, डायर उस समय जनरल डायर इंचार्ज था और वो वहाँ पहुँच जाता है अपने लोगों को लेकर के, और उस बाग में घुसने का एक ही दरवाज़ा था, उस दरवाजे को बंद करके अंदर घुस के सारे लोगों को गोली से मार देता है, ठीक। Point number five, his object as he declared later was, यहाँ पे लेटर नहीं होगा लैटर होगा, was to produce a moral effect to create in the minds of satyagrahis a feeling of terror and awe. तो बाद में उसने बताया था कि उसका मकसद ये था कि जो सत्याग्रही थे उन लोगों के मन में वो आतंक और डर का माहौल बनाना चाहता था। इसी क्वेश्चन के अगले पार्ट में हम लोग देखते हैं, वो लिखा हुआ है साइमन कमीशन के ऊपर में एक रिपोर्ट लिखना है या नोट लिखना है। Point one, the new Tory government in Britain constituted a statutory commission under Sir John Simon. तो वहाँ पे एक नई टोरी गवर्नमेंट की सरकार बनी थी ब्रिटेन में, नए प्राइम मिनिस्टर बने थे और उन लोगों ने एक कमेटी का गठन किया था, ठीक है, जो जिस कमेटी के हेड जो थे उनका नाम था सर जॉन साइमन और उनको इंडिया स्टडी करने के लिए भेजा गया था कि यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम्स कैसे वर्क कर रहे हैं। Point number two, set up in response to the nationalist movement, the commission was to look into the functioning of the constitutional system in India and suggested changes. इस सर जॉन साइमन कमीशन को यहाँ पर इसलिए भेजा गया था ताकि भारत में जो कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम है वो अच्छी तरीके से काम कर रहा है या नहीं काम कर रहा है, इसको स्टडी करने के लिए भेजा गया था। स्टडी करके ब्रिटेन के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनको सजेशन देना था, वहाँ की गवर्नमेंट को सजेशन देना था कि क्या करना है इंडिया में। Three, the problem was that the commission did not have a single Indian member, they they were all British. तो इस कमीशन में जो कुल सात मेंबर्स थे और ये सातों के सातों जो मेंबर्स थे वो सब ब्रिटिश थे, इसमें से कोई भी इंडियन नहीं था और इंडिया के ऊपर में स्टडी करनी थी, इसलिए यहाँ के लोग नाराज़ थे। तो जब साइमन कमीशन भारत आया, देखते हैं पॉइंट नंबर फोर में, when the commission Simon Commission arrived in India in 1928, it was greeted with the slogan go back Simon. तो जब वो भारत पहुंचा तो उसका विरोध किया गया, उसको काले रंग के झंडे दिखाए गए, उसे गो बैक साइमन का नारा लगाया गया। पॉइंट नंबर फाइव में लिख रहा है कि all parties including the Congress and the Muslim League participated in the demonstrations. और ये जो विरोध प्रदर्शन था इसमें कांग्रेस पार्टी, मुस्लिम लीग और बहुत सारे लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। आइए जो हमारा अंतिम क्वेश्चन है हम लोग उसे देखते हैं। Question number four, compare the images of Bharat Mata in this chapter with the images of Germania in chapter one. तो चैप्टर वन में जो the rise of nationalism in Europe हम लोग पढ़े थे, हमने उसमें जर्मेनिया का फोटो देखा था, ठीक है, कि कैसे एक वुमेन का इमेज बना करके उसे कहा गया था कि ये जर्मेनिया है और इस तरीके से जर्मनी में नेशनलिज्म की फीलिंग लोगों में डाली जा रही थी। उसी तरीके से भारत में भी क्या हुआ था, यहाँ भारत माता का फ़ोटो बनाया गया था, उनका इमेजेस बनाया गया था एक औरत का और उसे कहा गया था कि ये भारत माता है। और इस तरीके से भारत में भी कोशिश हो रही थी यहाँ के लोगों में नेशनलिज्म डालने की। तो ये जो दो अलग-अलग इमेजेस थे, भारत माता का और जर्मेनिया का, इसको कंपेयर करने के लिए बोल रहा है इस क्वेश्चन में। आइए देखते हैं हम लोग। तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि both are holding weapons but Bharat Mata hold Trishul and Germania hold sword. तो आप देख सकते हैं कि दोनों के हाथ में जो है वीपन्स हैं, लेकिन भारत माता के हाथ में त्रिशूल है और जो जर्मनिया के हाथ में सॉर्ड है। ये सबसे पहला कंपैरिजन है। कंपैरिजन नंबर टू हम लोग देखते हैं कि both are holding the flag of their nation which is of tri colour but the colour of the flag of Germania is black red gold and the colour of the flag of Bharat Mata is saffron white and green. दोनों के हाथ में फ्लैग है, ठीक, और तीन रंग का दोनों का फ्लैग है, लेकिन कलर में अंतर है कि जर्मनिया के हाथ में जो फ्लैग है वो ब्लैक रेड और गोल्ड कलर का है और जो हमारी भारत माता के हाथ में जो फ्लैग है वो सैफरन है, वाइट है और ग्रीन है। ठीक, पॉइंट नंबर थ्री हम लोग देखते हैं। थ्री में ये लिखा हुआ है कि the breast plate of Germania with eagle show the strength of German empire, the lion and elephant beside the Bharat Mata showed the power of strength of India. Germania के जो ब्रेस्ट प्लेट है यानी छाती पर एक प्लेट लगा हुआ है जहां ईगल का पिक्चर बना हुआ है, और भारत माता के भी अगल बगल एक लायन का फोटो है और एलिफेंट का फोटो है, जिससे कि ये जो एलिफेंट और लायन है ये स्ट्रेंथ को, पावर को शो करता है कि भारत के पास कितना पावर है। उसी तरीके से जर्मन एम्पायर के पावर को ईगल के द्वारा दिखाया जा रहा है। अगला कंपैरिजन हम लोग देखते हैं, जो चौथा कंपैरिजन है, both are wearing crown but the Germania is wearing crown of oak leaves which is a symbol of heroism and Bharat Mata is wearing a crown of precious metal which is also a symbol of heroism. तो जर्मनिया भी एक मुकुट पहनी हुई है और भारत माता को भी मुकुट पहने हुए दिखाया गया है, लेकिन जर्मनिया का जो मुकुट है वो ओक लीव्स का बना हुआ है, ठीक, और भारत माता का जो मुकुट है वो प्रीसियस मेटल, वो लग रहा है कि, कि कुछ सोना से या इस कुछ चीज़ों से बना हुआ है, जो कि ये जो हीरोइज्म का प्रतीक है। पॉइंट फाइव में देख रहे हैं हम लोग, there are a olive leaves around the sword of the Germania and there is a lotus flower beside Bharat Mata which symbolises willingness to make peace. मतलब जो जर्मनिया के हाथ में सॉर्ड है, जो तलवार है, वहाँ पर ओलिव लीव लगा हुआ है, ठीक। ओलिव लीव्स जो है वो शांति का प्रतीक होता है, मतलब हम कम, हम जो हैं वो शांति बनाने के लिए भी तैयार हैं, हम शांति चाहते हैं, लेकिन अगर आप लड़ना चाहते हो तो मेरे पास सॉर्ड भी है। उसी तरीके से जो भारत माता का जो इमेज है वहाँ पर लोटस फ्लावर बना हुआ है, कमल का फूल बना हुआ है। कमल का फूल भी शांति का प्रतीक है कि हम शांति के लिए भी तैयार हैं। तो इस तरीके से ये कंपैरिजन था जर्मनिया और भारत माता के बीच में। इस वीडियो में इतना ही बच्चों, अगले वीडियो में हम लोग मिलेंगे नए टेक्स्ट बुक क्वेश्चन आंसर के साथ, जो इसका अगला पार्ट है। तब तक के लिए thank you.